तो आज का वीडियो है हमारा प्रोटोजोआ जनित रोग, कवक जनित रोग और मच्छर पर आधारित रोग। देखिए, पहले थ्योरी पढ़ेंगे, बाद में आपके लिए कुछ एमसीक्यूज होंगे जिससे आप जान पाएंगे कि आपने मेरे वीडियो से कितना सीखा। इसके पहले के वीडियो में हम लोगों ने विषाणु और बैक्टीरिया से जुड़े हुए रोगों के बारे में ट्रिक से बात की थी। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा, आप पिछला वीडियो भी देखिएगा, क्योंकि लास्ट में जो क्वेश्चन है वो पिछले वीडियो के भी हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। देखिए, पहला हमारा पॉइंट है प्रोटोजोआ जनित रोग। देखिए, प्रोटोजोआ से निम्न रोग होते हैं जैसे मलेरिया, पायरिया, पेचिस, काला ज्वर और सोने की बीमारी। ट्रिक क्या है? पापा काम पर सोते हैं, पापा काम पर सोते हैं। तो पापा से क्या हो जाएगा? पायरिया। का, का से काला ज्वर, माँ से मलेरिया, पर को हम पे भी कह सकते हैं। पापा काम पे सोते हैं तो पे से पेचिस, सोते हैं सोने की बीमारी। तो प्रोटोजोआ जनित रोग इसको कैसे याद करेंगे? पापा काम पर सोते हैं। पापा से पायरिया, का से काला ज्वर, माँ से मलेरिया, पर को पे कह सकते हैं तो पेचिस, सोते हैं सोने की बीमारी। ठीक है, तो याद रखिएगा प्रोटोजोआ जनित रोग कौन कौन से होते हैं। कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं, उनको जान लेते हैं। देखिए, पेचिस जो है, पेचिस रोग जो होता है वो प्रोटोजोआ से होता है, मक्खियों के द्वारा होता है। और देखिए, दस्त होती है, पतली दस्त होती है और दस्त में जो है ब्लड आता है। ठीक है, पायरिया जो होता है दांतों की बीमारी है, मसूड़ों से जुड़ा हुआ होता है, बदबू आती है मुंह से। मलेरिया रोग जो है ये मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है और जो प्रोटोजोआ होता है उत्तरदायी मलेरिया के लिए वो, वो होता है आपका प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम। एग्जाम में पूछा जाता है। मलेरिया के उपचार में कुनैन दवा उपयोग की जाती है और ये सिनकोना पेड़, पेड़ से मिलती है। सिनकोना पेड़ की छाल से जो है कुनैन दवा प्राप्त होती है। एग्जाम में इसे काफ़ी बार पूछा गया है। और पिछले वीडियो देखना मत भूलिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये वीडियो ऐसा है, चाहे आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं सभी में ये पूछा जाता है, चाहे एसएससी हो, टेट का एग्ज़ाम हो, ठीक है, पीसीएस हो, किसी भी एग्ज़ाम को देने जा रहे हैं सभी में ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मलेरिया के उपचार में कुनैन दवा का प्रयोग किया जाता है जो सिनकोना पेड़ से प्राप्त होती है। मलेरिया के टीके की खोज जो है रोनाल्ड रास ने की थी। सबसे पहले रोनाल्ड रास ने बताया था कि मलेरिया जो है वो मच्छर से होता है। ठीक है, और मलेरिया जो है प्रोटोजोआ से होता है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला है, मच्छर के प्रजनन रोकने के लिए ठहरे हुए पानी में मिट्टी का तेल डाला जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट है, मच्छर से फैलने वाले रोग कौन कौन से हैं? मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, मस्तिष्क ज्वर। देखिए मलेरिया जो है ये मादा एनाफिलिस से होता है। डेंगू और चिकनगुनिया जो रोग है ये आपका होता है किससे? मादा एडीज मच्छर से। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। डेंगू चिकनगुनिया जो है ये वायरस से होता है, मलेरिया प्रोटोजोआ से होता है और डेंगू जो है ये मादा एडीज मच्छर के काटने से होता है। मस्तिष्क ज्वर जो है ये क्यूलेक्स मच्छर के काटने से होता है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये प्रोटोजोआ से जुड़े हुए कुछ पॉइंट्स थे। अब जानेंगे कवक जनित रोगों के बारे में। देखिए चाहे विषाणु हो, बैक्टीरिया हो, प्रोटोजोआ हो या कवक हो, ये ऐसे रोग हैं, यानी इनसे रो होने वाले कुछ रोग होते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बैक्टीरिया और विषाणु के बारे में हम लोगों ने पहले पढ़ लिया है और प्रोटोजोआ को आज हमने पढ़ लिया। अब पढ़ेंगे कवक जनित रोग को, तो उसको देख लेते हैं। देखिए कवक जनित रोग कौन कौन से होते हैं? गंजापन, दमा, दाद, खाज, एथलीट फुट। ठीक है, दाद, खाज, खुजली वो कवक से होती है। तो कवक जनित रोगों को कैसे याद करेंगे? गंजा दामाद खाए फ्रूट, ये ट्रिक है याद करने की। गंजा, गंजा मतलब क्या होता है? गंजा मतलब क्या होगा? गंजापन। दमा मतलब, सॉरी, गंजा मतलब गंजापन होगा। दमा द, दमा मतलब दमा हो जाएगा, दा से दाद हो जाएगा, खाए से खाज हो जाएगा, खा से, फ्रूट से एथलीट फूड, हाथी पाँव। गंजापन क्या है? देखिए बाल जो है गिर जाते हैं, ठीक है, और दाद खाज खुजली जो होती है, दाद में जो है जब दाद होता है जिस जगह पर वहाँ पर जो है लाल चकत्ते पड़ जाते हैं, खाज जहाँ पर होती है वहाँ पर जो है खुजली होती है, सफ़ेद चकत्ते पड़ जाते हैं। और एथलीट फुट में जो है हाथ, हाथी पाँव यानी पैर बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो ये तो था हमारा प्रोटोजोआ और कवक से होने वाले रोग। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, आइए उनको करते हैं। देखिए इस वीडियो में आपको सात प्रश्न मिलेंगे, सात में से जितने भी प्रश्न आप सही करते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो पहला प्रश्न हमारा, मलेरिया होता है विषाणु से, कवक से, प्रोटोजोआ से, जीवाणु से। तो फटाफट बताइए इसका जवाब क्या होगा, ठीक है। तो अभी मैंने आपको बताया था मलेरिया जो है प्रोटोजोआ से होता है। किससे होता है? प्रोटोजोआ से होता है। और मलेरिया जो है मादा एनाफ्लीज मच्छर के काटने से होता है, ठीक है। तो आपका सी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, धनुष टंकार रोग कहलाता है हैजा, टिटनेस, डिप्थीरिया, प्लेग। धनुष टंकार रोग जो है किसे कहा जाता है? बताना है आपको फटाफट। देखिए पिछला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो आप जो है कुछ प्रश्न नहीं कर पाएंगे, तो पिछला वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा, ठीक है। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो धनुष टंकार रोग जो है ये आपका कहलाता है टिटनेस।
अगला प्रश्न है, पीलिया से प्रभावित होने वाला अंग है आंख, नाक, यकृत, हाथ। तो पीलिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है, कौन सा होता है मेनली? तो ये होता है आपका यकृत। ठीक है, सी ऑप्शन आपका सही होगा। पीलिया में जो है पूरा शरीर जो है हमारा पीला पड़ जाता है, आंखें पीली पड़ जाती हैं, यकृत जो है मेनली प्रभावित होता है। अगला प्रश्न है, डेंगू और चिकनगुनिया होता है विषाणु से, जीवाणु से, कवक से या इनमें से किसी में से नहीं। तो डेंगू जो होता है, डेंगू और चिकनगुनिया, ये होता है आपका किससे? विषाणु से। बिल्कुल सही जवाब, मुझे पता है आप लोगों ने जो है बिल्कुल सही जवाब दिया होगा। डेंगू और चिकनगुनिया विषाणु से होता है, मादा एडीज मच्छर के काटने से होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, कोढ़, कोढ़ जो है किससे होता है? बैक्टीरिया, वायरस, फंगस या इनमें से कोई नहीं। कोढ़ जो होता है कुष्ठ रोग यानी वो किससे होता है? तो ये होता है आपका बैक्टीरिया से। रेबीज, रेबीज जो होता है ये किससे होता है? बैक्टीरिया से होता है, वायरस से होता है, प्रोटोजोआ से होता है, फंगस से होता है। तो रेबीज जो है किससे होता है? रेबीज जो है कुत्ते के काटने से होता है, सभी को पता है। और जिसको भी रेबीज हो जाता है तो वो पानी से डरता है। तो रेबीज जो है ये बैक्टीरिया से, सॉरी बैक्टीरिया से नहीं, वायरस से होता है। ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला है, बीसीजी का पूरा नाम क्या होता है? Bacillus cholera Guerin, Bacillus cholera Guerin, Bacillus Calmette Guerin या इनमें से कोई नहीं। तो बीसीजी का पूरा नाम क्या होगा बताइए फटाफट। इसका जवाब होगा option C, Bacillus Calmette Guerin, C option सही होगा। तो सात में से जितने भी प्रश्न आप सही करे हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखिए मैं आपको फिर से बता देता हूं कि प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ से जो है कौन-कौन से रोग होते हैं। अभी मैंने आपको बताया था कौन-कौन से रोग होते हैं, ट्रिक आपको पता है, बिल्कुल पता होगी। पापा काम पर सोते हैं, क्या थी ट्रिक? पापा काम पर, काम पर सोते हैं। पापा मतलब पायरिया, का मतलब काला ज्वर, माँ मतलब मलेरिया, पे मतलब पेचिस, सोते हैं सोने की बीमारी। ठीक है, इसी प्रकार कवक की बात करें तो कवक से होने वाले रोग कौन-कौन से हैं? गंजा दामाद खाए फ्रूट, गंजा मतलब गंजापन, खाए दामाद मतलब दमा, दा मतलब दाद, खाए मतलब खाज, खुजली और फ्रूट मतलब एथलीट फुट। तो इस प्रकार से आज का जो हमारा वीडियो था यहीं पर समाप्त होता है। और जितने भी प्रश्न आप सही करें कमेंट करके बताइएगा और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएगा। देखिए जो भी वीडियोस हैं उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। थैंक यू फ्रेंड, धन्यवाद।